Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों, आज हम लोग देख रहे हैं geography से संबंधित पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि हर परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो भूगोल के इन पंद्रह प्रश्नों को आप पूरा देखिए और अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में भूगोल के पंद्रह वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दूसरी बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये देखिए आपके सामने एक शेड्यूल लिखा हुआ है कि किसी भी वीक में अलग-अलग डेज में आपको अलग-अलग सब्जेक्ट की क्लास इसी तरह की, जैसा कि ये वीडियो है, चाहिए या नहीं, नहीं चाहिए। तो इस चीज़ का डिसाइड आप ये करिए कि आप पहले पूरा वीडियो देखिए, फिर पूरा वीडियो देखकर हमें कमेंट करिए कि आपको इसी तरह की वीडियो पूरे एक सप्ताह में इस तरह के शेड्यूल में चाहिए या नहीं चाहिए। तो पहले पूरा वीडियो देखिए जिससे कि आपको पूरा पता चल सके इस क्वालिटी का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका है, बिग बैंग सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी व्याख्या करता है? तो बिग बैंग सिद्धांत जो है वो ब्रह्मांड की उत्पत्ति की व्याख्या करता है। आपके सामने चार ऑप्शन थे जिसका आप आंसर आपको सी है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति बिग बैंग थ्योरी जो है एक्सप्लेन करता है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित तीन प्रमुख थ्योरीज थी। एक आपकी थी बिग बैंग थ्योरी जिसका प्रतिपादन जॉर्ज लेमेंटियर ने किया था, जॉर्ज लेमेंटियर ने। और दूसरी आपकी परिकल्पना थी निहारिका परिकल्पना जिसकी, जिसकी प्रतिपादक लाप्लास महोदय थे। और आपकी तीसरी थी धूल परिकल्पना जो कि ऑटो स्मिथ की थी। ठीक है, तो यहाँ पर बिग बैंग थ्योरी किसने दी थी? ये आपकी दी थी जॉर्ज लेमेंटियर ने। और बिग बैंग जो थ्योरी है वो किससे संबंधित है? वो ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है, बिग बैंग। ठीक है, तो इस वीडियो का आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम क्या है? तो भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम अप्सरा है। ट्राम्बे में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो बी ए आर सी दिया गया है, बी ए आर सी, जिसकी आपकी स्थापना सन उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। तो वही है, भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम अप्सरा है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका तीसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस पर्वतों को, किसको पर्वतों का सागर कहते हैं? निम्न में से किसे, निम्न में से किसी पर्वतों का सागर कहा जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, तो जिसका आपका आंसर है ब्रिटिश कोलंबिया। ब्रिटिश कोलम-, कोलंबिया को पर्वतों का सागर कहते हैं, या सी ऑफ माउंटेन पुस्तक के आधार पर ये यहाँ पर लिया गया है। ठीक है, तो ब्रिटिश कोलंबिया को पर्वतों का सागर कहते हैं। इस वीडियो का आपका चौथा प्रश्न है, पाक जल डमरू मध्य किन के बीच है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, कच्छ की खाड़ी और खंबात की खाड़ी के बीच, या मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच, या लक्षद्वीप और मालदीव के बीच, या अंडमान और निकोबार के बीच। तो इसका आपका राइट आंसर है मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच।
तो मंगार, मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच आपका पाक जलडमरू मध्य होता है, ठीक है, जिसका नामकरण सन 1755 और तिरसठ के बीच रॉबर्ट पाक नामक अंग्रेज ने किया था, तो उन्हीं के नाम पर पाक जलडमरू मध्य होता है। इसमें पाकिस्तान शब्द से कोई इसका लेना देना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है? भ्रंश घाटी क्या होती है? दो पर्वतों के बीच में एक दरार होती है या एक ही पर्वत में जो बहुत ही गहरी खाई या दरार होती है उसको रिफ्ट वैली कहते हैं। तो वही यहाँ पे दिया गया है, निम्न में से कौन सी नदी जो है भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है? तो इसका राइट आंसर है आपका तापी नदी। तापी नदी भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। इसकी एक और जैसी उसके पास की नदी है नर्मदा नदी, वो भी भ्रंश घाटी से निकलती है। तो तापी नदी की अगर बात करें तो ये सतपुड़ा पहाड़ी से निकलती है और मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात राज्यों से प्रवाहित होती है, अरब सागर में गिर जाती है, ठीक है। तो तापी नदी भ्रंश घाटी से गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे केप कोमोरिन के नाम से भी जाना जाता है? चार ऑप्शन आपकी मिजोरम, कन्या, कश्मीर, कन्याकुमारी और राजस्थान। तो इसका राइट आंसर आपका है कन्याकुमारी। कन्याकुमारी को केप कोमोरिन के नाम से ही जाना जाता है। कन्याकुमारी आपका तमिलनाडु में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है सातवां प्रश्न, सागौन तथा साल किस प्रकार के वनों के वृक्ष होते हैं? तो उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ी वन या उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन या फिर उष्णकटिबंधीय कटीले वन या फिर पर्वतीय वन। तो इसका राइट आंसर है उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ी वन। इस प्रकार के वनों में सागौन और साल नामक वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं आपका आठवां प्रश्न है, झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? चार ऑप्शन है, थोरियम, रेशम, सोना, कोयला। तो झारखंड के झारिया क्षेत्र में आपका कोयले, कोयला पाया जाता है, यहाँ पर कोयले की प्रसिद्ध खानें मिलती हैं, ठीक है। तो झारखंड क्षेत्र का झरिया क्षेत्र जो है वो कोयला के लिए प्रसिद्ध है। आपका नौवां प्रश्न है आपका इस वीडियो का, कौन सी जलसंधि यूरोप को अफ्रीका महाद्वीप से अलग करती है? आप जानते ही हैं कि यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप दोनों एक दूसरे से एक जलसंधि से अलग होती हैं, तो उसका क्या नाम है? तो चार ऑप्शन आपके सामने है, बास्पोरस, जिब्राल्टर, डोवर और बेरिंग, ठीक है। तो नौवें का आंसर आपका है बी, जिब्राल्टर, ठीक है। जिब्राल्टर जलसंधि से आपके जो है यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप अलग हो जाते हैं। तो उनके पास में ही अटलांटिक महासागर है, भूमध्य महा, भूमध्य सागर है, तो उनके बीच ये विभाजन का काम करता है, ठीक है। लेकिन बेरिंग जलसंधि यहाँ पर आंसर नहीं है। बेरिंग जलसंधि आपकी एशिया और उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को अलग करती है। तो यहाँ पर आपका आंसर बी हो जाएगा, जिब्राल्टर जल संधि। महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दसवां प्रश्न, टाइटन किसका सबसे बड़ा उपग्रह है? तो जैसे कि पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है, उसी प्रकार से टाइटन किसका सबसे बड़ा उपग्रह है? तो इसका आंसर आपका है शनि का। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है। शनि के कुल 62 उपग्रह हैं, बासठ उपग्रह हैं, जिनमें कि जो टाइटन है वो सबसे बड़ा है। शनि के ग्रह के चारों ओर वलय पाए जाते हैं, इनमें से सात, सात सबसे बड़े वलय हैं, ठीक है, सात सबसे बड़े छल्ले। और अगर हम बात करें शनि पूरे सौरमंडल में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है और जो कि सूर्य की परिक्रमा तीस वर्षों में पूरा करता है, ठीक है। तो टाइटन शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारहवां प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय दुग्ध दुग्ध विकास बोर्ड आपका आनंद में है और आनंद कहाँ पर है? गुजरात में। आनंद गुजरात में जगह है, वहाँ पर राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है बारहवां प्रश्न, प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट पर चढ़ने में सफल हुई। तो भारत के एवरेस्ट के बारे में बात की जा रही है, चार ऑप्शन है, बछेंद्री पाल, डिक्की डोलमा, संतोष यादव और पीटी उषा। तो इसका आपका राइट आंसर है भारत की पहली महिला नागरिक बछेंद्री पाल हैं, जो कि एवरेस्ट पर उन्होंने चढ़ाई की और उन्होंने सन उन्नीस सौ चौरासी में ऐसा करके दिखाया था, ठीक है। तो इसका आंसर आपका राइट आंसर है बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल ने एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता पाई थी। इस वीडियो का आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तेरहवां प्रश्न आपका है। तो इसका देखिए आंसर है आपका अरावली। अरावली पर्वत श्रृंखला सबसे प्राचीन है, जो कि गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक, ठीक है, है और 800 किलोमीटर तक लंबाई में फैली हुई है। और अरावली की जो अधिकतम लंबाई है वो राजस्थान में है, ठीक है, राजस्थान राज्य में है। इसका जो सर्वोच्च शिखर है वो गुरु शिखर है, जिसकी जो लंबाई है अधिकतम वो है 1722 मीटर। और ये दुनिया की सबसे प्राचीन वलित पर्वत श्रृंखला मानी जाती है। और अरावली के पश्चिम में माही व लूनी नदियां बहती हैं और अरावली के दक्षिण पूर्व में मालवा का पठार है। तो ये आपकी अरावली अरावली पर्वतमाला की इंफॉर्मेशन थी, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला आपकी अरावली है, ठीक है, जबकि हिमालय नवीन वलित पर्वत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, चौदहवां प्रश्न है, निम्न में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, चीन, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो इसका राइट आंसर होगा आपका बांग्लादेश, यानी कि बांग्लादेश देश के साथ भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है। मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश के साथ भारत की कुल चार हजार छियानवे किलोमीटर लंबी स्थलीय सीमा है, जिसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत के मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल राज्य सीमा बनाते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि भारत के जो सात देश हैं, भारत के साथ सात देश स्थलीय सीमा बनाते हैं, जिनमें बांग्लादेश के साथ जो सीमा है वो सबसे लंबी है। वो सात देश कौन कौन सी है? बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान, ठीक है। तो चौदहवें प्रश्न का आपका आंसर है कि बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम प्रश्न आपका है पंद्रहवां, तुंग्या कृषि कहाँ पर की जाती है? तो दोस्तों तुंगिया कृषि है ये आपकी म्यांमार देश में की जाती है। म्यांमार में ये जो कृषि है ये एक प्रकार की स्थानांतरीय कृषि है, एक जगह से दूसरी जगह तक ये कृषि की जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पंद्रह प्रश्न पसंद आए होंगे। और मैं आपको अंत में बस यही पूछूंगा, कमेंट करके आप बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था, एक शेड्यूल था, हर वीक में अलग अलग दिन में अलग अलग इसी प्रकार से पंद्रह क्वेश्चन की एक क्लास ली जाए, जो कि अलग अलग सब्जेक्ट की होगी। जैसे आज geography की है, इसके बाद हिस्ट्री की होगी, इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन की होगी, तो होगी या नहीं होगी तो आप पर निर्भर है, आप बताएंगे तो स्टार्ट हो जाएगी। आपके लिए कमेंट अपेक्षित है, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।